अज ते सप्टेंबर दोजार वी तनू जिला हुशारपूर दे विच हुन तक 92,865 कोविड-19 दे सेंपल ले जा चुके ने जिदे विचो 87,056 सेंपल दे रिजल्ट नेगेटिव आया है ते 4,013 सेंपल दे रिजल्ट पॉजटिव आया है अज तक जिल्ट दे विच 814 एक्टिव कोविड-19 दे केसे हन ते 3,070 ऐसे केसे ने जो के बिल्कुल ठीक हो चुके ने जिल्ट दे विच तकरीबन रोज 1902,000 वेक्तियां दे सेंपल ले जा रहे ने जिल्ट दे विच 43 होट स्पोट बनाये गे ने जिना के ऐसे एरियास जिथे COVID dit spread दा खत्रा है इक containment zone वही नगर अगया है जिस प्रम सेंपलिंग स्टार्ट कार देती गईया है जिल्ट दे विच 564 दे रहे जाने जिवें ऐसी जान दे हैं कि हुन सरकार वल्लों हो माइसलेशन यानि के कार्दे विच एकांतवास नूँ परमिशन दिती गई है ते जादा तो जादा लोग जो के कोविट पॉजिटिव आ रहे ने ओहों हो माइसलेशन ही प्रेफर कर रहे ने इत्थे बहुत जरूरी हो जान जारिया ने उनानों असी पूरी तरह फॉलो करिये जिवें के जदो वी कोई पेशन्ट हो माइसलेट कीता जान दा है ता डिस्ट्रिक दी जड़ी हेल्थ डिपार्टमेंट दी टीम है उकार विजिट करना दी है या इम्मीजेटली उना वलो कॉल जान दी है जदो टीम वि पहला तो ही किसे ऐसी बिमारी नाल जूज रहा है जिमें डाइबटीज होवे कोई किड्नी दी प्रॉब्लम या एस्थमा होवे ऐसी सूरदे विच जड़ी साधी टीम जान दी है ओहो एही सजेस्ट करती है एही सुजाद दी है कि एहो जे पेशन्न नों तुरंथ होस्पि पल्स ऑक्सीमेटर ते होर जो जरूरी जड़ियां होम आइसोलेशन केर दिया चीज बस तुआ है ओह दिन दी है लेकिन एक देखन देविच आया है कि आम तोरते लोग जड़े टीम दे मेडिकल ऑफिसर या जड़े हेल्थ वरकर्स है उना वलो दित्ता होया सिजेशन के त अनु मन दे नहीं है यहां लिखती रूप देविच हमनो इंकार कर दे कि असी अपने परिवारिक मेंबर नू यहां असी अपने पेशेंट नू आझ कराना चांड़ें जड़ के उनू जड़ुर्ण अइसे परिस्थिती तेविच नाही सारी टीम को जो जबर दस्ती कर सक है लेकिन अजे ही केसिस दे विच मैंनों बहुत दुख दे नाल कहना पह रहा है कि कई केसिस दे विच डेट्स भी होई आने पिछले हफ्ते दे विच ऐसे कुछ केसिस जिते फैमिली नू दस्या गया के तो अड़ा पेशन सीरियस है उन्हानों होस्पिटलाइज कराना जरूरी है लेकिन फैमिली वल्लो इन्हानों रिफ्यूस कर देता गया ते कुछ दिन बाद होना दी टेथ होगी पेशेंट दी जेकर आसी अपने जिले दे विच जडिये वदरी मौतां दी गिंती नू रोकना चानने आता है बहुत जरूरी हा कि जडि हेल्थ टीम तो उन्हों विजिट कर दी है ओ जो सुजा दे रही है उन्हों असी मनिये जिथे जिथे वेंटिलेटर सपोर्ट सिस्टम है या फिर गवर्मेंट हॉस्पिटल अमरित सर्विच चासी पेज दे आपने पेशेंट्स नू उत्थे पेज जा जा सकता है मैं दसना चाहूंगी के जिले दे विच इस टाइम एक एलस एंबुलेंस जिन्नों अडवांस लाइफ स जा सकता है इस तो इलावा जेड़े ऐसे पेशेंट्स है जिन्ना नू डायलेसिस दी जरूरत हुंदी है उना लहीं बहुत जल्द डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हुश्यारपुर्दे विच एक सेपरेट डायलेसिस यूनिट बनाया जा रहा है जिते सिरफ कोविड पॉज पाइसेंट हुम इस दोलेशन चने जिन्ना नू कोई सिम्टम फिलाल नहीं है या मैल सिम्टोमेतिक ने उना नू होम आइसोलेशन केट दिती जा रही है जिदेविच पल्स ऐंधर हुंदा है उन्हें पल्से जरूरी वस्तु हुं दिया जिदेना लसी अपना ऑक्सेजन ल है उना नू डिस्ट्रिक अड्मिनिस्ट्रेशन वल्लों फोन भी डेली जानदा है तांके उना दे पैरामीटर्स नोट कार सकन जेड़ा आइडियल सेचुरेशन लेवल हुंदा है एक हेल्दी इंसान दा अक्सिजन सेचुरेशन लेवल जो के इस पल्स अक्सिमेटर देनाल मैजर कर देयां ओहो 95 तो 100 परसंड दे विच हुंदा है ते यह जड़ा ऑक्सिजन लेवल है उमर ते कोई जे बिमारी है तो अनू एज या डिजीज देनाल वेरी नहीं कर दा किसे भी उमर दा व्यक्ती ओ 95 तो 100 हुंदा है जे कर तुसी कार बैठे ही अपना ऑक्सिजन लेवल या तो अनू वेदर तो अनू ज़रूरत है हॉस्पिटलाइजेशन दी या डॉक्टर केर दी या नहीं यह मेजर करना चांदे हो ता एक सिंपल 6 मिनट वॉक टेस्ट हुंदा है जेडा कि तुसी कार ब अपने कार बैठे ही 6 मिनट वॉक करनी है उस्तो बाद अपना सेटूरेशन लेवल फिर तो चेक करना है जेकर तो अडे सेटूरेशन लेवल दे विच तिन परसेंट जाए तो ज्यादा डॉप हुंदा है फिर एदा मतलब है एक अन्देशा है कि तो अनू डॉक्टर दे वर्सन हो सकती है, तो यह इंडिकेशन नो जरूर ते आंदे विच रखना है, इस तो इलावा जेड़े कुछ ऐसे पेशन्स ने, जेड़े किड्नी डिजीज दे नाल सफर कर रहे ने, डायलेसिस ते ने, ते कोविट पॉजटिव ने, यह जिना दे लंग एक्सरे दे, चेस् पॉजटिव है, ते ओदे वी लंग दे विच पैच आंदा है, ता उननों भी इमिजेटली डॉक्टर केर दी, मेडिकल केर दी जरूरत है, इस तो इलावा आजकल जेवें सानू पता है के होर जेड़े, होर किसम दे बुखार ने, जेवें डेंगू, मलेरिया, टाइफेड ये वी कुछ-कुछ जगाते इन आदे वी केसे समने आ रहेने, तो जेकर तो आननों बुखार, डाइरिया, सोर थ्रोट, खांसी, सिर्दर्ध, एहो जे सिम्टम तिन या चार दिन तो जादा चल रहेने, ता तुसी अपने अपनों टेस्ट जरूर कराओ, ते किसे वी गवर मैं यह भी दसना चाहूंगी कि इस टाइम जिले दे विच जडे डेंगू दे केसे जिए उकेवल साधे कुल जडे रिपोर्ट होए ने, वक्रे वक्रे सूतरा तो उसरफ 10 केस ने, जो के पिछले साल तो जयसी कंपेर करिए, पिछले साल एस तरीक तक डेंगू दे केस साध सो ए मैं हेल्थ टीम नू भी इस बारे मुबारक बात देना चाहूंगी उना ने बहुत वदिया एफट कीता है सारी एंटी लार्वा टीम ने लगातार हुन भी फॉगिंग चाल रही है सारी कमेटियां दे विच कॉर्परेशन दे विच सब वॉड़ां दे विच बिल्कुल नू फॉलो कर दे हुए फॉगिंग हो रही है जिदे नाल असी डेंगू मलेरिया नू काफी हाथ तक कंट्रोल विच रख्या हुए है इस तो इलावा जिले दे विच जडियां पंचायता ने जैसी पेंडू इलाकियां दी गाल करिये जडियां पंचायता ने तकरीबन 100% जडियां पंचायता है उना ने हुश्यारपुर दे विच मते पाएने रेजलूशन पाएने के ओहो जदो हेल्थ टीम उत्थे टेस्ट करन आंगियां उना नू पूरा सहयोग दे जेडा कोई वहां फेलाएगा उदे नाल सकती नाल पेश आंगे जिदा रिजल्ट सा नू पिंदा देविच जन दी है तो उना नू पूरान सहयोग मिल रहा है तो यह बहुत वदिया चीज हुश्यारपुर देविच सा नू देखन नू मिल रही है जिदा रिजल्ट आन वाले देविच जरूर मिलेगा पिछले दिना चसी यह देख्या के कुछ स्कूल ने वी अग जरूर करांग ते मैं एक वरी यही सारे नू फेर कहना चाहूंगी के असी आल्मोस्ट पीक ते पहुंचे हुए हैं करोना केसिस दी यहां डेट्स दी इसलिए इस टाइम प्रिकॉशन लेनी बहुत जरूरी है आल्मोस्ट छेक मीनने होन वाले है जो दो ताए करोना दा सार जरूर करने विच शुरू शुरू दे विच लोग बहुत सीरियसली मास्क भी पान दे सी सोशल दिस्टेंसिंग वी कर दे सी हाथ भी सैनिटाइज कर दे सी लेकिन हुन किते किते देखन नू लग रहा है के लोकाने विच हो प्रिकॉशन लैंड दी हुन अन्नी सीरियसनेस नहीं रही लेकिन हुन सब तो ज़्यादा जरूरत है एंड मास्क प पाना बहुत ज़रूरी है मास्क जद तक वैक्सीन नी आढ़ि मास्क ही तो अड़ा वैक्सीन है जिनना तुसी जादा मास्ट पाके रखोंगे, जिनना तुसी सोशल डिस्टेंसिंग करके रखोंगे, वेक्सीन दा ही काम करेगा तो मैं उमीद कर दियां कि वशारपुर वासी समझदारी दिखानगे जो डॉक्टरां वलों, सरकार वलों पूरी रिसर्च तो बाद, पूरी खोज तो बाद सिजेशन्स दिते जारे ने, सुजाव दिते जारे ने, उनना नूँ फॉलो कीता जाएगा ताके असियान वाले समय दे विच इननू करोना दे पर कोपनू जिले दे विच धल पास सकिये ते इडिते फते पास सकिये थेंक्यू